दोस्तों, श्री शिवाय नमोस्तभ्याम, हर हर महादेव। मात्र एक शनिवार के दिन करें तेज पत्ते का यह अचूक उपाय, करोड़ों में नहीं अरबों में खेलोगे। दोस्तों, आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास वीडियो होने वाला है। आज के इस वीडियो में आपको पूज्य गुरुजी pandit pradeep mishra के द्वारा बताए गए तेज पत्ते के एक बहुत ही चमत्कारिक और रामबाण उपाय आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जो पूज्य गुरुजी ने अपनी कथा में बताए थे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पूज्य गुरुजी अपनी हर कथा में कोई ना कोई उपाय बताते रहते हैं जो काफ़ी चमत्कारिक उपाय होते हैं। इन उपायों को करने से लाखों लोगों को फायदा भी मिलता है। तो क्यों ना आप भी इन उपायों को करके अपने घर की धन से जुड़ी समस्या को ख़त्म कर सकते हैं। अगर आपके कामों में लगातार बाधा आ रही है या आपके काम बनते बनते अटक जाते हैं तो उसका भी समाधान तेज पत्ते से होगा। दोस्तों, आप सभी किचन में अलग मसालों का इस्तेमाल जरूर करते होंगे। किचन में मौजूद काली मिर्च से लेकर हल्दी और तेज पत्ते तक सभी मसाले खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए आपके शरीर को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करते हैं। खास तौर पर जब बात तेज पत्ते की आती है तब ये भोजन की स्वाद के साथ खुशबू देने में भी मदद करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन पत्तों का उपयोग आप अपने कई आध्यात्मिक अनुष्ठानों के साथ विभिन्न ज्योतिष उपायों में भी काम आता है। दोस्तों, सदियों से घर में सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करने और घरों की स्थिति को बेहतर बनाने, धन को आकर्षित करने के लिए किचन का एक खास मसाला बहुत ही कारगर साबित होता है। तो आइए जानते हैं पूज्य गुरु जी के अनुसार बताए गए तेज पत्ते के कुछ आसान से टोटके आपको धनवान बनाने में कैसे मदद करते हैं। तो आगे उपायों को जानने से पहले आप सभी से हाथ जोड़ के विनती है कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर आप महादेव को सच्चे दिल से मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें, जिससे कि आपकी हर मनोकामना महादेव जल्दी से जल्दी दोस्तों पूरा कर दें। दोस्तों, यदि आपके घर में बिना वजह समस्या बनी रहती है और कलह क्लेश होता है तो ये नकारात्मक ऊर्जा का कारण हो सकता है। आपको घर में सकारात्मक ऊर्जा के प्रवाह के लिए एक आसान सा उपाय आजमाना है। इसके लिए आप हर शनिवार तेज पत्ते के पांच पत्ते लें और इन्हें पांच काली मिर्च के साथ जला दें। इसका धुआं पूरे घर में फैलने दें। इसके बाद इसकी जो राख है उसे आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर फैला दें। इससे आपके घर में सभी समस्याएं दूर होंगी और लड़ाई झगड़ों से भी आपको मुक्ति मिलेगी और घर में जो नकारात्मक ऊर्जा का वास्ता वो भी खत्म हो जाएगी। यदि आपको अक्सर बुरे सपने आते हैं और आप नींद में जाग जाते हैं तो तेज पत्ते का एक आसान उपाय आजमाएं। आप अपने सोने वाले स्थान पर या तकिए के नीचे एक तेज पत्ते को रखें। इस उपाय से आपको बुरे सपनों से तुरंत ही राहत मिलेगी और घर की समस्याएं भी दूर होंगी। अगर आपके हाथ में पैसा टिकता नहीं है और बेवजह धन हानि होती है तो आप एक तेज पत्ते को शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी के चरणों में रखें और इसे अपने पर्स में रखें। यह पत्ता आपके लिए धन के योग बनाता है। इससे आपकी पैसों से भरी पर्स कभी खाली नहीं होगी। साथ ही दोस्तों, अगर आपकी कोई ऐसी मनोकामना है जो बहुत दिनों से पूरी नहीं हो पा रही है तो आप केवल एक तेज पत्ते को लें और उसे अपने घर के पास किसी भी हनुमान जी के मंदिर में ले जाएं। अब हनुमान जी के सिंदूर से ही उस तेज पत्ते पर अपनी इच्छा को दो शब्दों में लिखें और इसे हनुमान जी के चरणों में अर्पित कर दें। इस उपाय से आपकी मनोकामना बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी। साथ ही यदि आपके वैवाहिक जीवन के साथ तनाव रहते हैं तो सूखे तेज पत्ते रोज शाम को घर में कम से कम सात दिनों तक जलाएं। इस उपाय से जीवन साथी के साथ रिश्ते मजबूत होंगे और लड़ाई झगड़ों से भी मुक्ति मिलेगी। साथ ही अगर आप चाहते हैं कि घर में धन दान की तेजी से वृद्धि हो, घर की गरीबी खत्म हो, तो दोस्तों उसके लिए आप दो तेज पत्ते लें और दोनों तेज पत्तों के साथ आपको एक चमेली के तेल का दीपक लेना है जिसमें आपको लंबी वाली बाती रखनी है। दोनों चीज़ों को लेकर आपको शनिवार के दिन अपने घर के पास किसी भी दक्षिण मुखी हनुमान जी के मंदिर में जाना है, ठीक है, जिनका दक्षिण की तरफ मुंह हो। ऐसे हनुमान जी के मंदिर में जाकर हनुमान जी के सामने सबसे पहले चमेली के तेल का दीपक प्रज्वलित कर दें। दीपक को प्रज्वलित करते समय आपको हनुमान जी का ध्यान करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो आपने तेज पत्ते लिए हैं उसमें से एक तेज पत्ते को हनुमान जी के सामने ही उसी दीपक से आपको जला देना है। जब तेज पत्ता जलने लगे तब आपको अपनी मनोकामना को हनुमान जी से कह देना है। अब दोस्तों तेज पत्ते को जलने के बाद दूसरा जो तेज पत्ता है उस तेज पत्ते को हनुमान जी के चरणों में रख दें। फिर आप हनुमान चालीसा का पाठ करें और वापस से उस तेज पत्ते को उठाकर उस तेज पत्ते के ऊपर सिंदूर से एक स्वास्तिक बना दें और उस तेज पत्ते को अपने घर लाकर अपने घर के तिजोरी में स्थापित कर दें। दोस्तों ऐसा करने से आपके घर की जो गरीबी होती है वो समाप्त हो जाती है, घर में धन धान्य की वृद्धि होने लगती है, घर में कभी भी धन से जुड़ी कोई भी समस्या नहीं आती है। तो दोस्तों अगर आपको पूज्य गुरु जी के अनुसार बताए गए उपाय अच्छे लगे हों तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें, शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखते हैं, जिससे कि आपकी हर मनोकामना महादेव जल्दी से जल्दी दोस्तों पूरा कर दें।